माता रानी दोस्तों, मैं नीता आपका अपने चैनल neeta Vikram में स्वागत करती हूँ। कमेंट सेक्शन में जय माता रानी एवं जय श्री कृष्ण अवश्य लिखिए। आप सभी को पता है श्री कृष्ण भगवान अपने भक्तों को कभी बेसहारा नहीं छोड़ते, इसलिए उन्होंने महाभारत में अर्जुन को गीता का पाठ और संदेश सुनाया, जो आज तक हम सब सुनते आए हैं। और आज gitajayanti के इस शुभ अवसर पर मैं आपको एक मंत्र बताने वाली हूँ, जो इस कलयुग में प्रतिदिन बोलने मात्र से श्री कृष्ण अपने भक्तों के पास अवश्य चले आते हैं। कलयुग में भक्तों को नाना प्रकार के दुख आदि व्याधि पीड़ाएं सताती हैं, इसलिए भगवान श्री कृष्ण हमेशा अपने भक्तों के साथ रहते हैं। जहां हम लोग प्रतिदिन गीता का पाठ करना तो चाहते हैं पर कर नहीं पाते हैं, इसलिए सदैव दुखी रहते हैं। तो आज मैं आपको एक विशेष मंत्र बताऊंगी, जिसे यदि आप प्रतिदिन बोलेंगे तो आपको श्री कृष्ण जी की कृपा हमेशा मिलती रहेगी। सबसे पहले आप neeta Vikram चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। वीडियो के नीचे बने हुए लाल रंग के सब्सक्राइब के बटन को प्रेस करें और बाजू में बनी हुई घंटी के आइकन को प्रेस करें। इससे आपको व्रत पूजा पाठ संबंधी सब जानकारी निःशुल्क मिलेंगी। आज का वीडियो यदि आपको पसंद आता है तो इसे लाइक करना और परिवार मित्रों के साथ अधिक से अधिक शेयर करना। हम आज कलयुग में सबसे ज़्यादा अपने परिवार मित्रों या आसपास के लोगों के बर्ताव के कारण दुखी रहते हैं। भगवान हमेशा ये बोलते हैं, केवल मैं एक अकेला सत्य हूँ, बाकी जो भी है वह असत्य है। क्योंकि प्राणी कभी भी स्थायी रूप से जीवित नहीं रहते, इसलिए सभी प्राणियों को असत्य माना जाता है। केवल ईश्वर सत्य है। इसलिए प्रतिदिन श्री कृष्ण का पूजन करने और स्मरण करने मात्र से आपके जीवन के नाना प्रकार के कष्ट दूर हो जाते हैं। जब भी आप प्रभु के सामने जाएं तो हमेशा ये मंत्र ज़रूर बोलिए, त्वमेव माता च पिता त्वमेव, त्वमेव बंधु सखा त्वमेव, त्वमेव विद्या द्रविड़ं त्वमेव, त्वमेव सर्वं मम देव देव। इस मंत्र का अर्थ भी आपको ज़रूर जानना चाहिए, क्योंकि कोई भी मंत्र यदि बिना समझे बोला जाता है तो हमें उसका पूरा फल प्राप्त नहीं होता। यहाँ पे हम ईश्वर के सामने, श्री कृष्ण के सामने जब जा रहे हैं तो हम उन्हें बोल रहे हैं कि आप ही हमारी माता हैं, आप ही हमारी पिता हैं, आप ही हमारे भाई हैं, आप ही हमारे सखा हैं, आप सब कुछ हैं। हे भगवान, आप हमारी पूजा को ग्रहण करें।
जब हम अपनी पूजा ईश्वर के श्री चरणों में समर्पित करते हैं तो ईश्वर इसे ग्रहण करके हमें सुख सौभाग्य प्रदान करते हैं। परंतु कलयुग में सभी लोग बहुत तरह से दुखी हैं। इसका सबसे बड़ा कारण ये है क्योंकि इस मंत्र को हम नहीं समझते। जैसा कि मंत्र की पहली लाइन में बोला है, त्वमेव माता च पिता त्वमेव, यानी अपने माता और पिता में आपको श्री कृष्ण के दर्शन होते हैं। जो लोग अपने माता पिता को ईश्वर का रूप मानते हैं उन्हें जीवन में दुख और कष्ट कभी छू भी नहीं पाते। त्वमेव बंधु सखा त्वमेव, कृष्ण हमारे भाई हैं और हमारे सखा हैं, यानी आपके जो भी भाई बहन हैं उनमें श्री कृष्ण के दर्शन करें। अपने दोस्तों में, अपने मित्रों में श्री कृष्ण को समझें, क्योंकि कई बार हमें लगता है हमारे आसपास सभी लोग हमारा अच्छा नहीं चाहते, इसलिए हम उनकी बुराई और निंदा करने लगते हैं। तब यदि ये भाव मन में आ जाए कि ये सब श्री कृष्ण का रूप हैं, तो कभी हम इस भव सागर में नहीं फंसेंगे और इस कलयुग में भी श्री कृष्ण की प्राप्ति अवश्य कर लेंगे। वो हमारे सखा बन जाएंगे क्योंकि वो हमारे मन में हर समय रहेंगे। इसी प्रकार जो भी कार्य आप करें वो कार्य भी श्री कृष्ण ही हैं। जैसे कि विद्या अध्ययन करना, कोई भी नौकरी करना, जो भी हम कार्य करते हैं अपने जीवन को चलाने के लिए, यदि उन सभी को श्री कृष्ण का रूप मान के सेवा भाव से हम वो कार्यों को करें तो जीवन में हमारे दुख की अनुभूति कम होगी। हमें हमेशा श्री कृष्ण की कृपा प्राप्त होती रहेगी और जीवन में सुख सौभाग्य आता रहेगा। अंतिम लाइन में ऐसा बताया गया है, त्वमेव सर्वं मम देव देव, यानी जो सब जगह व्याप्त हैं वो मेरे देव हैं, वो श्री कृष्ण हैं। इस प्रकार भक्तिमय होके यदि आप अपने प्रतिदिन की सुबह की शुरुआत करते हैं, इस पूरे पृथ्वी में, इस पूरे जगत में, प्राणियों में, पेड़ों में ईश्वर का ध्यान करते हैं और ईश्वर को देखते हैं, तो इस जीवन में बड़े से बड़े कार्य आप बहुत ही श्रद्धा और भक्ति के साथ कर लेंगे। जीवन में कहीं भी आपको निराशा हाथ नहीं लगेगी, क्योंकि हर जगह आपको श्री कृष्ण की प्राप्ति होगी। इसलिए हमेशा श्री कृष्ण के बताए हुए मार्ग पे चलें। जो कर्म हैं उन्हें ज़रूर करिए, क्योंकि कई लोग सिर्फ ये सोचते हैं कि श्री कृष्ण की मूर्ति को स्नान कराना, उन्हें भोजन देना और उनके सामने बैठ के भजन करना ही कर्म है। परंतु जब स्वयं श्री कृष्ण ने अपने जीवन को चलाया तब उन्होंने कई लड़ाइयाँ लड़ी, कई युद्धों को लड़ा और उनमें विजय हासिल करी, क्योंकि यह जीवन एक युद्ध है जिसमें प्रतिदिन आपके सामने नई परेशानियां होंगी, नए-नए संघर्ष आएंगे।
और वहाँ पे यदि आप श्री कृष्ण के ज्ञान से, श्री कृष्ण की ज्योति से उन परेशानियों को दूर करेंगे, तभी आप इस जीवन में पूर्ण रूप से विजयी बन पाएंगे। आप सभी को अपने जीवन में प्रतिदिन अच्छे कार्यों को करने के लिए अग्रसर रहना चाहिए। हमेशा दूसरों की मदद करें और अपने जीवन में अपने लक्ष्यों को हासिल करने के लिए श्री कृष्ण को एक ध्येय मान के उनके चरणों में सर्वस्व का समर्पण करते हुए अपने कर्मों में जुट जाएं। जो मनुष्य कर्म नहीं करते उन पे कृष्ण की कृपा कभी नहीं होती। जो मनुष्य अपने आसपास के लोगों की निंदा बुराई करते हैं उन पे कृष्ण की कृपा कभी नहीं होती। और कलयुग में जो लोग भगवान का नाम नहीं लेते उन पे कृष्ण की कृपा कभी नहीं होती। जब भी आपको समय मिले आपको मंत्र जाप अवश्य करना चाहिए। मंत्र जाप करने से मानसिक अशुद्धि दूर होती है। पूजा पाठ करने से, जैसे जब हम घर में पूजा का दिया जलाते हैं तो उस कमरे का अंधकार दूर हो जाता है। जब वहाँ धूप बत्ती प्रज्वलित होती है तो वहाँ पे सुगंध होती है और दुर्गंध का नाश हो जाता है। इसी प्रकार जब हम मंत्र उच्चारण करते हैं तो वहाँ की तरंगें उस घर में रहने वाले लोगों के मन पे अच्छा प्रभाव डालने लगती हैं। परंतु जब हम मंत्र जाप करते हैं इससे हमारी अंतरात्मा शुद्ध हो जाती है और हमारे मन के अंदर ईश्वर के प्रति भक्ति और बढ़ने लगती है। इसलिए नित्य प्रतिदिन ईश्वर का पूजन अर्चन करें, मंत्र जाप ज़रूर करें। कृष्ण जी के भक्त हमेशा कर्म करते रहते हैं और उनका दर्शन सभी प्राणियों में करते हैं। इस प्रकार अपने जीवन को सुखी बनाएं और दूसरों को सुख प्रदान करें, जिससे कि आप अंत में वैकुंठ लोक की प्राप्ति करें। भगवान ने हमें ये जीवन अच्छे सत्कर्म करने के लिए दिया है, तो इस प्रकार की भावना रखें और गीता का पाठ और श्रवण भी अवश्य करें। अपने आप को बिना बात के कर्मकांडों में मत उलझाएं, अपने कर्म को सार्थक बनाएं। यदि आप शिष्य हैं, यदि आप स्कूल जाते हैं या कॉलेज जाते हैं तो आप पढ़ाई करें और पढ़ाई में अपना अधिकतम समय लगाएं। यदि आप नौकरी करते हैं या किसी और जगह कार्य करते हैं तो अपने कार्य को पूरी सेवा और निष्ठा के साथ करें। कहीं भी काम चोरी नहीं करनी चाहिए। आप जो भी कार्य करें, यदि आप गृहिणी हैं तो अपने बच्चों का लालन पालन पूरी श्रद्धा और भक्ति के साथ करें। अपने पति के कार्यों में उनकी मदद ज़रूर करें। इस प्रकार के भाव रखते हुए इस जीवन को यदि आप व्यतीत करेंगे तो यह जीवन सुखमय हो जाएगा। आपको प्रतिक्षण खुशी की प्राप्ति होगी। आपको सब तरफ श्री कृष्ण के दर्शन होंगे और कलयुग में इस भाव के साथ यदि आप अपने जीवन को व्यतीत करेंगे तो कभी आप निराश नहीं होंगे। यदि आप कहीं ऑफिस में जाते हैं तो अपने घर का, परिवार का पालन पोषण करने की जिम्मेदारी आपकी है। आपको कृष्ण जी के प्रति समर्पण भाव रखते हुए सभी की ज़रूरतों को पूरा करना चाहिए और हमेशा अपने परिवार के लोगों के साथ मित्रवत और प्यार से व्यवहार करना चाहिए। जैसे ही श्री कृष्ण अर्जुन के साथ सखा रूपी हैं, वैसे ही आपको अपनी पत्नी के साथ और अपने रिश्तेदारों के साथ सखा रूपी व्यवहार करना चाहिए। इस तरह इस उत्तम जीवन को जीते हुए वैकुंठ की कामना करनी चाहिए और ekadashivrat ज़रूर करना चाहिए। आज का ये वीडियो यदि आपको अच्छा लगा है, यह वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक ज़रूर करिए, परिवार और मित्रों के साथ अवश्य शेयर करिए।
इसी प्रकार के और वीडियोस देखने के लिए neeta Vikram चैनल से जुड़े रहिए। अगली बार एक नया वीडियो लेके आपसे मिलती हूँ। तब तक के लिए जय माता रानी दोस्तों, सदैव खुश रहिए, प्रसन्न रहिए और हंसते मुस्कुराते रहिए।